अच्छा अनुज भाई ये बता दो, जब मैं आपके पास आता हूँ इतने भर भर के फोन आप लाते हो, कहाँ से लाते हो?
बस सबके लिए लाता हूँ मैं, सबको रिव्यू देने के लिए।
भाई कोई गलती तो नहीं करते हो कहीं से, कुछ ऐसी गलती तो नहीं करते इसमें डिब्बे के अंदर जो फोन हो खराब वराब हो,
देखो पहले गलती करता था लेकिन अब नहीं।
मतलब फोन को बचा के यूज करते हो?
हाँ, अब मैं आप सबको वही बताने वाला हूँ आज किन बातों का आपको ध्यान रखना है अगर आप यूज़ कर रहे हो कोई स्मार्टफोन।
स्मार्ट तरीके से आप यदि अपने फोन को यूज करोगे ना तो आपका फोन लंबे समय तक चल जाएगा।
मैंने बहुत बार देखा है कि काफ़ी गलतियाँ करते हैं लोग, मैं भी करता था।
तो पहली गलती पहली गलती
पहली गलती है एस डी कार्ड जो हम यूज़ करते हैं वो हम देखते नहीं है कि कौन सा हमें लेना चाहिए।
चांदनी चौक में चले आते, साठ रुपए वाला एस डी कार्ड मत ले लेना भाई।
वहाँ तो आपको भाई साहब साठ रुपये में सिक्सटी फोर जी बी मिल जाएगा।
भाई वो पता नहीं क्या कर देंगे, मतलब वहां पर यार आप वॉच लेने जाओगे ना तो क्या पता आपको राडो की वॉच मिल जाए हजार रुपए में।
देखो अगर एस डी कार्ड आपका सही नहीं होगा तो उसका इम्पैक्ट पड़ेगा सीधा आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस पे। जो आपने देखा होगा जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं जैसे वन प्लस है, उसने एस डी कार्ड देना बंद कर दिया स्लॉट। उसका रीज़न उसने यही बताया है कि लोग ना storage, हाँ
जो स्टोरेज है U F S two point one जो होता है स्टोरेज के हिसाब से भी, यही स्टोरेज बहुत बड़ा मैटर है।
हम्म दूसरा वो है कि वो कंपनी कहती है कि हम स्लॉट दे देते हैं आपको, आप उसमें कोई भी एस डी कार्ड लगा लेते हो,
यही रीजन है आईफोन में आपको मेमोरी कार्ड स्लॉट नहीं मिलता, वो परफॉर्मेंस डाउन हो जाएगी।
नहीं मिलता। उससे क्या होता है कंपनी की ब्रांड वैल्यू कम होती है ना, उनको लगता है फ़ोन ख़राब है, लेकिन दिक्कत होती है एस डी कार्ड की। तो आपको क्लास टेन वाला एस डी कार्ड लेना चाहिए, तो अच्छे ब्रांड का अच्छा एस डी कार्ड ही लेना चाहिए। मैं कुछ ऑप्शंस आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप देख सकते हैं।
भाई साहब अगला जो है ना वो चार्जिंग को लेकर है। हम अपने फोन को दिन रात चार्ज में लगाए रहते हैं, भैया बैटरी मुंह तक भर लो। क्या कहते हैं अनुज भाई, मुंह तक भरनी चाहिए?
हम गल हम गलती ये करते हैं, भरते हैं तो एकदम भरते हैं, खाली करते हैं तो पूरी करते हैं।
<laughs> तो भैया लिथियम की बैटरी है, बचा बचा के करो,
आ, आपको आपको क्या करना है, बीच में जब आपको टाइम मिले थोड़ा थोड़ा चार्ज कर लो, जब भी टाइम मिले चार्ज करते रहो, मतलब ऐसा नहीं है।
चार्ज करते रहो, थोड़ा थोड़ा खाना उसे खिलाते रहो, ऐसा नहीं कि उसका पेट भर दो और कहीं फुस मचे।
हाँ, अगर आप एकदम से बैटरी को पूरा डाउन कर करके रोज चार्ज करोगे तो उसकी बैटरी लाइफ पे इम्पैक्ट पड़ेगा उसका, और बीस परसेंट से कम आपको बैटरी नहीं जाने देना चाहिए,
और हाँ, कुछ कुछ धुरंधर धुरंधर एक चीज और करते हैं भाई, वो क्या करते हैं कि बाहर चार्जर ले आते हैं डुप्लीकेट वाला और लगा देते हैं।
वो भी बहुत गलत है।
भाई साहब बाहर का चार्जर मत लाओ, एक तो वो चार्जर कहीं ना कहीं आपके फोन को भी डैमेज कर सकता है। यू एस बी केबल भी आप डुप्लीकेट मत यूज करो, है ना यार।
नहीं करो यूज़, ढंग की केबल यूज़ करो,
आप एक काम करो, आपके पास दूसरे कंपनी का फोन हो, मतलब ऑनर का चार्जर हो, पोको में लगा लो, पोको का इसमें लगा लो,
उसका कर सकते हो यूज़। हाँ, कई ल, कई लोग सोचते हैं कि किसी और फ़ोन के फ़ोन से चार्जर नहीं करना चाहिए, चार्ज नहीं करना चाहिए फ़ोन, लेकिन ऐसा नहीं है, आप कर सकते हो।
डुप्लीकेट छोड़कर।
डुप्लीकेट चार्जर यूज़ नहीं करने, क्योंकि आजकल आपको ना बीस बीस रुपए के भी चार्जर मिल जाते हैं मार्केट में।
और
अगर आप जाओगे रेड लाइट पे मिल जाते हैं काफ़ी चार्जर इस टाइप के, उनसे आपको बचना है।
तो भाई साहब एक चीज और है अनुज भाई, एक चीज और है, मैंने आपको करते देखा है, आप अपने क्रोम में हर एक चीज का पासवर्ड सेव करते रहते हो, क्या बात है?
मैं कब करता हूँ भाई साहब, बिल्कुल छोड़ दिया।
छोड़ दिया क्या? अच्छा ऐसा क्यों?
आपको ये ध्यान रखना है, जैसे हम Facebook यूज़ करते हैं, Instagram यूज़ करते हैं या गूगल क्रोम है, पासवर्ड सेव नहीं करना है हमको।
हाँ, कहीं आपकी गर्लफ्रेंड आके Facebook खोल दी और वहां चल रही है चैट।
नहीं, इसका रीजन ये है कि यार कुछ भी हो सकता है, हम क्यों करें, क्योंकि यार आजकल जो बैंकिंग वाली एप्लीकेशन यूज करते हैं ना, वहां पर भी कह देते हैं सेव पासवर्ड।
कुछ भी हो सकता है आपके फ़ोन में। हाँ
क्यों करें भैया, पैसा हमारा है।
नहीं, <laughs> बिल्कुल नहीं करना चाहिए आपको ऐसा। दूसरा, हम एक और गलती करते हैं अक्सर, ये चार्जिंग को लेकर ही है।
हाँ, क्या?
हम क्या करते हैं, यू एस बी पे चार्जर लगाते हैं अपना लैपटॉप की यू एस बी पे या डेस्कटॉप पे, उससे अपना रेगुलर फ़ोन चार्ज करते रहते हैं। उसमें अपने हमारे फ़ोन को उतनी वोल्टेज नहीं मिलती जितनी उसको चाहिए। काफ़ी स्लो फ़ोन चार्ज होएगा और वो आपकी फ़ोन की बैटरी पे भी इम्पैक्ट डालेगा,
और लैपटॉप की बैटरी भी।
लैपटॉप की बैटरी। <laughs> आपको क्या करना है, अगर आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है चार्जर का तो आप चार्जर से ही फ़ोन को चार्ज कीजिए। इमरजेंसी आपको तब आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
तो भैया एक चीज और है जो मुझे पहले खलती थी, अब नहीं खलती, वो है सॉफ्टवेयर अपडेट। मुझे ऐसा लगता है जब तक जियो नहीं था ना, भैया कोई वाईफाई दे दो, पासवर्ड दे दो, तभी हम अपडेट करेंगे।
बस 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 बस।
लेकिन यार अब तो आप अपने फोन को ऑलवेज अपडेट किया करो, क्योंकि यार कुछ सिक्योरिटी पैचेस आ जाते हैं, बहुत सारी चीजें बदल जाती हैं।
हम्म पहले क्या था कि अपडेट आता था, वन जी बी लिखा हुआ है, हम डर जाते थे, वहीं पे इग्नोर कर देते थे।
तो भाई हाँ,
तो वो इग्नोर नहीं करना है आपको, अपडेट करते रहना रेगुलर। और दूसरा, एप्लीकेशंस जो डाउनलोड करते हैं हम unknown sources से, वो भी बहुत गलत है।
यहाँ की एप्लीकेशन वहां से डाउनलोड कर लेते हैं, unknown source.
मतलब आपको play Store play store से ही डाउनलोड करनी है एप्लीकेशन। मतलब कई बार क्या होता है, पेड ऐप है, वो फ्री में आपको मिल रही है किसी और साइट से, हम डाउनलोड कर लेते हैं।
ये वहां पर वायरस भी हो सकते हैं, कुछ ऐसी चीज।
कुछ भी हो सकता है, कुछ भी
और हाँ, सबसे बड़ी बात यह है, आप जब भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हो ना, एक बार ये देख लो वो किस चीज की परमिशन मांगती हैं, क्योंकि भैया वो ऐसी परमिशन मांग लेती हैं कि हम खुद कंफ्यूज।
जिसकी मतलब कई बार मान लो आप कोई मतलब कुछ भी ऐप डाउनलोड कर रहे हो,
मान लो आप कैमरे की एप्लीकेशन डाउनलोड कर रहे हो, वो कह रहे हैं आपकी फोन बता दो, मतलब वो हम कहीं कुछ कर रहे हैं।
वो फ़ोन की परमिशन मांगेगी आपसे, कॉन्टैक्ट की परमिशन मांगेगी।
यार आप बच नहीं सकते अपने स्मार्टफोन से। आपके स्मार्टफोन को आपकी हर एक चीज पता है, इतना तो आप याद कर ही लो, गूगल बाबा को सब पता है।
हम्म बस।
और अगला जो है,
तो कई बार क्या होता है, इंस्टॉल करने के बाद भी आप परमिशन को डिसेबल कर सकते हैं बाद में, वो आप कर लीजिए।
और और कुछ धुरंधर एक चीज और यूज करते हैं, व्हाट्सएप की जगह जीबी व्हाट्सएप यूज करते हैं। वो कहते हैं वहां पर ज्यादा फीचर है।
मॉडिफाई ऐप आपको कोई भी यूज़ नहीं करनी चाहिए,
यार वहां पर ना आपके डेटा लीक होने का सबसे ज्यादा खतरा होता है भैया, वो सिक्योर नहीं है।
ज़्यादा चांस है, बहुत ज़्यादा चांस है। और आ, और आजकल व्हाट्सएप तो आपको पता ही है, दिन रात यूज़ करते हैं सब।
और सबसे बड़ी बात यह है, व्हाट्सएप जो होता है वो डेटा को इनक्रिप्ट करता है एंड टू एंड यूजर को।
हम्म हम्म हम्म
मतलब जब वो व्हाट्सएप भी नहीं देख पाता है, एक के पास आप मैसेज जाता है, दूसरा रिसीव कर लेता है, काम खत्म। लेकिन
लेकिन मॉडिफाई वाले में आपको नहीं पता क्या होने वाला है।
वो क्या कर रहे हैं क्या पता, आप इधर से मैसेज कर रहे हो, बीच में पढ़ा जा रहा, हाँ भैया ये लड़का कुछ भेज रहा है। तो, तो ऐसा कुछ मत करिए, ये भी एप्लीकेशन आप यूज करना बिल्कुल भी छोड़ दीजिए।
दूसरा वही है। हम्म
और अगली जो बात है, क्या
और और एक चीज़ और नोट किया आपने, हम बैक कवर लगाते हैं अपने फ़ोन पे, और कभी उसको उतार के देखते नहीं है कि सिचुएशन क्या है आपके फ़ोन की बैक साइड से।
तो हम तो भैया, मैं तो देखता हूँ और मैं तो कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ। मेरा अभी Redmi Note five Pro टूट चुका है भाई।
मतलब जैसे ये फ़ोन है, अगर इसका मैं बैक कवर उतारूंगा ना, आपको बैक कवर के निशान बैकग्राउंड पे दिख जाएंगे इसमें।
हाँ तो यार बैक कवर हटाओगे तो थोड़ा साफ करते रहो।
साथ साथ क्लीन करते रहना चाहिए फ़ोन को, मतलब कभी कभी फ़ोन को क्लीन करते रहना चाहिए अंदर से भी, खोल के बैक कवर के
अच्छा और यार आप सस्ता वाला कपड़ा ले लो, आपके घर में कॉटन वॉटन का कपड़ा है, आराम से उसे साफ करते रहो। ऐसा नहीं कि उसको जाके बाथरूम में जाके उसको मांज दिया, बिल्कुल चमाचम कर दिया साबुन से, वो सब मत करना। तो भाई और भी कुछ है
साफ करते रहना चाहिए। दूसरा है, रीस्टार्ट नहीं करते हम अपने फ़ोन को, ये बहुत बड़ी गलती करते हैं हम।
भाई? क्यों रिस्टार्ट करें, मैसेज आते रहते हैं, क्यों करेंगे?
एक बार आपको रात को मतलब सोने से पहले फ़ोन को रीस्टार्ट करना चाहिए, उसे जो भी बैकग्राउंड पे उल्टे सीधे काम हो रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, वो सब आपका स्टॉप हो जाएगा।
अच्छा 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 अच्छा, उल्टे सीधे काम। अनुज भाई क्या कहना चाह रहे हो?
कुछ भी बैकग्राउंड पे चल रहा है, एप्लीकेशन चल रही है, आपको नहीं पता क्या हो रहा है बैकग्राउंड पे, बस बस वो सब <laughs> ये सब आपका क्लियर हो जाएगा।
अच्छा रैम वैम में कुछ है, मैंने कहा उल्टे सीधे काम समझ नहीं आया था।
और हम क्या करते हैं, मान लो रिसेंट ऐप्स हैं, हमारी आदत बनी हुई है उसको किल करते रहने की।
हाँ
अब दिन में दिन में आप कितनी बार व्हाट्सएप खोलते हो, तो उसके बाद क्या होता है, आप बार बार उसे किल करोगे, खोलोगे, उतना ज़्यादा लोड पड़ेगा आपकी मेमोरी पे, प्रोसेसर पे।
स्वाइप स्वाइप स्वाइप। तो यार किसी पे आप ज्यादा लोड डालोगे ना तो उसको टाइम लगेगा, तो भैया एक बार उस पर लोड डाल दो और बार बार उसे खोलते रहो।
मतलब हम्म आजकल जो हमारे एंड्रॉयड फ़ोन है वो इतने स्मार्ट हो चुके हैं, ये काम वो बैकग्राउंड पे अपने आप करते रहते हैं। जो आप ऐप यूज़ नहीं करते वो ऑटोमेटिकली उसको किल कर देते हैं। मतलब जैसे फ़ोन की ऐप है, फ़ोन करते हैं हम, तो वो आपको बैकग्राउंड में रखनी चाहिए। व्हाट्सएप हो गया, फ़ोन हो गया, जो भी आप रेगुलर यूज़ कर रहे हैं पूरे दिन में, वो बैकग्राउंड पे ही रहना चाहिए आपका।
तो अनुज भाई सारे पॉइंट कंप्लीट हो गए, कुछ बचा बचा?
मुझे तो कुछ अभी माइंड में नहीं आ रहा, आपको अगर आ रहा हो
अरे रे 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 हाँ हाँ, आपको यदि आ रहा हो ना तो नीचे कमेंट करके बता दो।
बताना है आपने।
और यार कहीं नीचे कमेंट के आसपास Subscribe का बटन होगा अनुज भाई।
वो तो है ही, जो आप हमें पॉइंट्स बताओगे ना नीचे, तो उनकी हम एक और वीडियो लाएंगे और आपका मेंशन करेंगे कि आपने हमें ये पॉइंट बताया।
हाँ और भैया आसपास Subscribe का बटन होगा, अनुज भाई पता नहीं क्या हो गया है, Subscribe और घंटा वंटा दबा देना, ठीक है।
बस बस सब दबा देना,
और भाई का लिंक कुछ होगा, जिसका लिंक हो उसका कर देना।
उसका दबा देना।
तो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.